हेलो दोस्तों, मैं अमित विश्वकर्मा, मध्य प्रदेश पुलिस आवास और अधोसंरचना विकास निगम संभाग भोपाल तीन से सहायक यंत्री के पद पर पदस्थ हूँ। आज हम बात करेंगे dry shrinkage for AAC block के बारे में, जो कि बेस है as per I S code I S six double four one part two. आइए हम जान लेते हैं AAC block को हम क्यों करते हैं, क्यों ज़रूरी है। जैसा कि आप जानते हैं कि कंक्रीट में एक्सपेंशन होता है, इसी प्रकार AAC block में सिंकेज होता है, ड्राई कंडीशन में इसको सिंकेज होता है और मॉइस्चर कंडीशन में ये इसका साइज चेंज होता है, जिसके कारण बिल्डिंग्स में क्रैक्स डेवलप होते हैं। इनको रोकने और समझने के लिए इस कौन से ग्रेड का हमको AAC block यूज़ करना चाहिए, एज़ पर कोड क्या ड्राई श्रिंकेज परसेंटेज होना चाहिए, कौन से ग्रेड का हमारे को AAC block लगाना चाहिए, इस परसेंटेज से हम ये डिफाइन करते हैं। आइए अब हम जान लेते हैं इस प्रोसीजर के बारे में। इसके लिए हमने लिए हैं AAC block के ये दो सैंपल, जिसकी लेंथ है 150 mm, विड्थ है 40 mm एंड हाइट है 40 mm। इसकी हमने ड्रिल की सहायता से 10 mm ड्रिल की सहायता से होल करके इसमें पिनअप से और CEMENT की सहायता से इसको फिक्स कर लिया है CEMENT से पेस्ट से, ताकि इस लेंथ स्पेसिमेन से हम इसकी लेंथ मेज़र कर सकें कर सकें। इसका लीस्ट काउंट है हमारे पास 0.01 mm, जो कि एज पर I S code होना चाहिए, not less than 0.03 mm। इसको हम यहाँ पर इस प्रकार से इस पिनअप की सहायता से यहाँ पर हम इसको फिक्स कर लेंगे और इसकी लेंथ यहाँ पर हम मेज़र कर लेंगे। इसकी जो लेंथ आई है 9.945 mm। इस प्रकार हम ये दोनों सैंपल की लेंथ को मेज़र कर लेंगे। ये हमारी इनिशियल लेंथ हो जाएगी। इन सैंपलों को हम वाटर बाथ में 27 degree 27 plus minus two degree centigrade पर रखेंगे और रूम टेम्परेचर भी हमारे को मेंटेन करना है as per I S code 27 plus minus two degree centigrade. और इसके बाद जो हम मर्ज पानी में करने के बाद हम इसके दो घंटे बाद ये देखेंगे पानी इसमें सोख रहा है ये ब्लॉक, और उसके बाद फिर हम इसकी लेंथ मेज़र करेंगे। अगर कुछ चेंज आ रहा है तो हम इसकी हाइट को नोट करेंगे। इसके बाद जब तक हमारी कांस्टेंट हाइट नहीं आ जाती तब तक इसको 72 आवर्स तक हम इसको मेज़र करते रहेंगे और इन दोनों लेंथों में जो वेरिएशन और जो डिफरेंस आएगा उसका परसेंटेज हम निकालेंगे। Initial length minus final length divided by initial length into hundred, जो परसेंटेज में आएगी as per I S code, उस परसेंट को हम देखेंगे कि 0.05 percent grade one A C block के लिए रखना है और 0.1 percent for grade two A C block के लिए होना चाहिए। यह था हमारा drying shrinkage A C block I S code six double four one part two. धन्यवाद।